Hello everyone, Smile this side, first year MBBS student. आज हम शुरू करते हैं part three of the body fluids and circulation की NCERT line by line explanation. हमने 281 पेज तक सारी AXPLANATION कवर कर ली थी। आज हमें page number 282 of class 11th NCERT से स्टार्ट करना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं from the topic 18.2, that is lymph, which is also known as the tissue fluid. तो सबसे पहले तो यही है कि आपको लिम्फ का, अ, सेकेंड नेम पता होना चाहिए, जो कि क्या है, टिश्यू फ्लूइड। और लिम्फ किस किस चीज़ से मिलकर बनता है? Water plus water soluble substances minus large proteins plus most of the formed elements. ये एक जनरल चीज़ बता दी मैंने आपको कि लिम्फ क्या होता है। जैसे मैंने अपनी NCERT में साइड में लिखा हुआ है, तो आप भी ऐसे ऐड कर सकते हैं कि लिम्फ क्या है, water plus water soluble substances minus large proteins and most of the formed elements. और, और जो लिम्फ है वो एक्ट करता है एज अ मिडल मैन। ये भी कई बार टेस्ट में कुछ, अ, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन में दिया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि लिम्फ किस तरीके से एक्ट करते हैं मिडल मैन की तरह। तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट लाइन ऑफ NCERT से, that is as the blood passes through the capillaries in the tissue, some water along with many water soluble substances move out into the spaces between the cells of the tissues, leaving the larger proteins and most of the formed elements in the blood vessels. ये वही चीज़ है जो अभी हमने ऊपर लिख ली थी। ये बता रहे हैं कि जब ब्लड पास करते हैं कैपिलरीज के थ्रू तो कुछ जो वाटर है और स्मॉल वाटर सॉल्युबल सब्सटेंसेस, पहले तो आपको ध्यान रखना है स्मॉल या लार्ज, तो स्मॉल, और वो वाटर सॉल्युबल हैं या लिपिड सॉल्युबल हैं, इस तरीके से भी आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। तो वो होंगे वाटर सॉल्युबल सब्सटेंसेस। वो मूव आउट करते हैं और किन चीज़ों को छोड़ देते हैं जो हमने माइनस किए थे, that is larger proteins and most of the formed elements. तो ये हमें एक तरीके से लिम्फ की डेफिनेशन बता दी किस तरीके से लिम्फ बनता है। Next line is this fluid released out is known as the interstitial fluid और द टिश्यू फ्लूइड। तो हमें लिम्फ के टोटल तीन नाम पता चल गए, एक है lymph, second is the interstitial fluid and third one is the tissue fluid. तो आपको तीनों के तीनों नाम अच्छे से पता होने चाहिए, क्योंकि कई बार अगर मान लीजिए, अ, टेस्ट में टिश्यू फ्लूइड दे के दिया तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि NCERT में लिम्फ के ही बाकी नाम हैं। Next line is it has the same mineral distribution as that in the plasma. ये तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी कई बार पूछा गया है, ये आपको ध्यान रखना है कि लिम्फ की जो मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन होती है वो किसके जैसी होती है, प्लाज्मा की तरह। Next line is exchange of nutrients, gases etcetera between the blood and the cells always occur through this fluid. तो लिम्फ का भी मेन एक्सचेंज, अ, का ही काम है, जैसे कि ब्लड का होता है। ये क्या क्या चीज़ें एक्सचेंज करते हैं, न्यूट्रिएंट्स को भी और गैसेस को भी और, और भी अलग अलग चीज़ों को। अब हम आते हैं नेक्स्ट लाइन पर, that is an elaborate network of vessels known as the lymphatic system collects this fluid and drains it back into the major veins.
तो आपको ध्यान रखना है कि नेटवर्क ऑफ वेसल्स होता है जिसे कि हम लिम्फेटिक सिस्टम बोलते हैं, वो कलेक्ट करता है इस फ्लूइड को। किस फ्लूइड की बात हो रही है? टिश्यू फ्लूइड की। टिश्यू फ्लूइड को और क्या बोलते हैं? लिम्फ। और क्या बोलते हैं? इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो इस तरीके से आपको सारा याद आते रहना चाहिए जब भी मैं कुछ बोलूँ। तो वो इन सब चीज़ों को ड्रेन कहाँ पर करते हैं, मतलब कहाँ पर छोड़ते हैं? Into the major veins of the body. Next line is the fluid present in the lymphatic system is known as the lymph. तो जो लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर जो फ्लूइड प्रेजेंट होगा उसका क्या नाम होगा? लिम्फ होगा। Next line is lymph is a colourless fluid containing specialised lymphocytes which are responsible for the immune responses of the body. तो लिम्फ का अगर मैं आपसे कलर पूछूं क्या होता है? कलरलेस होता है, वाइट कलर का होता है, पेल येलो होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि NCERT में कलरलेस दिया गया है तो कलरलेस ही आंसर होगा। अगर वाइट भी दिया हो ऑप्शन में तो वो आंसर नहीं होगा। Colourless is a different thing and white is a different thing, इसमें भी आपको ध्यान रखना है। और लिम्फ के अंदर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट होती है? लिम्फोसाइट और स्पेशलाइज टाइप के लिम्फोसाइट, तो ये भी आपको ध्यान रखने हैं। और वो किस पर्पज़ के लिए होते हैं? लिम्फोसाइट का मेन फंक्शन तो हमें पता ही है ना, that is for the immune responses of the body. तो लिम्फोसाइट्स जो हैं वो क्या प्रोवाइड करते हैं? इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। Next line is lymph is also an important carrier for the nutrients, hormones etcetera. तो अभी हम ऊपर दो चीज़ों का कैरियर तो इसको पढ़े थे कि इसने एक्सचेंज किया था न्यूट्रिएंट्स और गैसेस को। लिम्फ का एक और काम होता है कि ये न्यूट्रिएंट्स को भी और हार्मोन्स को भी कैरी करता है। हार्मोन्स भी यहाँ पर एक स्पेशल वर्ड है जिस पे आपको ध्यान देना है, हम नॉर्मली इस पर ध्यान नहीं देते हैं। Next line is fats are absorbed in the lymph in the lacteals present in the intestinal villi. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी पूछी गई है। लैक्टील्स क्या होते हैं? ये डाइजेशन वाले चैप्टर में भी पढ़ा होगा। Lacteals are the large lymph vessels. तो इनका मेन काम क्या होता है कि इनके अंदर फैट का एब्जॉर्प्शन होता है, जो कि कहाँ प्रेजेंट होती हैं लैक्टील्स अगर आपसे पूछा जाए, इंटेस्टाइनल विलाई में, ध्यान रखना है। तो इस तरीके से हमारा लिम्फ कवर होता है। तो आप जैसे मान लीजिए आपने एक टॉपिक पढ़ लिया तो उसके बाद आप रिकैप करने की कोशिश कीजिए खुद से, लिम्फ क्या था, some water and water soluble substances, और माइनस क्या क्या चीज़ें की थी हमने, लार्ज प्रोटीन्स और कुछ फॉर्म्ड एलिमेंट्स। फिर आप और ध्यान देने की कोशिश करें, लिम्फ के बाकी नाम क्या क्या पढ़े थे हमने, इंटरस्टिशियल फ्लूइड और टिश्यू फ्लूइड। और लिम्फ की जो मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन थी वो किस जैसी थी, प्लाज्मा की तरह थी। लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर जो फ्लूइड प्रेजेंट होता है उसका क्या नाम होता है, लिम्फ होता है। और वो फाइनली ड्रेन कहाँ करता है, मेजर वेन्स में करता है। लिम्फ के अंदर कैसे लिम्फोसाइट होते हैं, स्पेशलाइज टाइप के होते हैं। उनका काम क्या होता है, इम्यून रिस्पॉन्स प्रोवाइड करना। और इंटेस्टाइनल विलाई में हमने एक special type of lymph vessel पढ़ी थी, उसका क्या नाम था, लैक्टील्स। उसमें किस चीज़ का एब्जॉर्प्शन होता है, प्रोटीन का या कार्बोहाइड्रेट का? नहीं नहीं, इनमें से किसी का नहीं, फैट्स का एब्जॉर्प्शन होता है। तो इस तरीके से आप खुद से भी याद करने की कोशिश किया करें, जैसे मैंने करा, दो मिनट भी नहीं लगते, लेकिन इस तरीके से आपको ज़्यादा रिटेन हो पाएगा। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, that is 18.3, that is circulatory pathway. So the first line is the circulatory patterns are of two types, open और क्लोज। तो आपसे पूछा जाए सर्कुलेटरी पैटर्न्स कितने टाइप के होते हैं, तो वो दो टाइप्स के होते हैं। और वो दो टाइप्स कौन कौन सी हैं? ओपन और क्लोज्ड। फर्स्ट हम पढ़ते हैं open type of circulatory pathway के बारे में। Open circulatory system is present in arthropods and mollusc in which blood pumped by the heart passes through the large vessels into the open spaces और the body cavities known as sinuses. तो ओपन सर्कुलेटरी नाम से ही पता चल रहा है कि ये किसी क्लोज सिस्टम में नहीं कर रही, ये ओपन स्पेसेस या जो बॉडी कैविटीज़ हैं जिन्हें हम साइनस बोलते हैं उनके अंदर ड्रेन करते हैं ब्लड को। और ये किन किन में पाए जाते हैं? आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्क में। और इसका एक आपको याद करना होगा, मोलस्क का एक एक्सेप्शन है कि ऑक्टोपस यहाँ पर नहीं होता है। ओपन सर्कुलेटरी पाथवे में ऑक्टोपस इंक्लूडेड नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप अपनी NCERT में भी ऐड कर लो, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी पूछा गया है, एक्सेप्शंस आपको याद होने चाहिए। Next line is annelids and chordates have a close circulatory system in which the blood pumped by the heart is always circulated through a close network of blood vessels. तो क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम हमें नाम से ही पता चल रहा है कि वो ब्लड वेसल्स के थ्रू होगा, क्योंकि ब्लड वेसल्स क्लोज होती है ना, तो उसमें जो हार्ट है वो कैसे पंप करते हैं? Through the network of blood vessels. और इसमें क्या क्या इंक्लूड होंगे? एनालिड्स और कॉर्डेट्स। और क्या इसमें मोलस्क इंक्लूड होंगे? हाँ होंगे। कौन से वाला? ऑक्टोपस। तो वो आपको ध्यान रखना है। तो आपको हर टाइप से क्वेश्चन फ्रेम करना आना चाहिए। अगर मान लीजिए पूछा जाए कि मेजोरिटी ऑफ मोलस्क कौन सा करते हैं फॉलो, तो क्या होगा आंसर? ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होगा। हमने तो सिर्फ एक एक्सेप्शन के बारे में बात की है ना, कि ऑक्टोपस के बारे में। लेकिन अगर ये पूछा जाए कि मोलस्क फॉलो ओपन, क्लोज्ड या बोथ, तो क्या आएगा? बोथ आंसर आएगा। तो आपको हर तरीके से सोचना है। Next line is this pattern is considered to be more advantageous as the flow of fluid can be more precisely regulated. तो यहाँ पर किस पैटर्न की बात हो रही है? क्लोज पैटर्न की। यहाँ पर this pattern लिखा हुआ है ना, तो साथ में आप क्लोज भी लिख सकते हैं। बाद में हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं ना, तो हमें ध्यान रखना है ये ज़्यादा एडवांटेजियस क्यों है, ज़्यादा फायदेमंद क्यों है, क्योंकि यहाँ पर जो फ्लूइड का फ्लो है वो कैसे हो रहा है, प्रिसाइजली रेगुलेट हो रहा है। Next line is all vertebrates possess a muscular chambered heart. सारे के सारे वर्टिब्रेट्स, ध्यान रखना है ऑल वर्टिब्रेट्स लिखा है। कई बार उसमें लिख देंगे आपको स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आएंगे कि only a few vertebrates have a muscular chambered heart. नहीं, सारे के सारे वर्टिब्रेट्स के बारे में। तो फिर हम भी ना कई बार ऐसे टेस्ट में कंफ्यूज हो जाते हैं, हाँ क्या पता कुछ के पास मस्कुलर ना हो, बोनी हार्ट हो, उस तरीके से। नहीं, आपको अगर NCERT पे आपकी अच्छी कमांड होगी तो आपको इन चीज़ों में डाउट आएगा ही नहीं। तो आप इन वर्ड्स को अलग से हाईलाइट कर लिया करें। Next line is fishes have a two chambered heart with an atrium and a ventricle. Fishes के पास कैसा हार्ट होता है? टू चेम्बर्ड होता है। और वो टू चेम्बर्स कौन कौन से होते हैं? दोनों एट्रियम या दोनों वेंट्रिकल? नहीं नहीं, दोनों एट्रियम और दोनों वेंट्रिकल नहीं होते, एक एट्रियम और एक वेंट्रिकल होता है। Next line is amphibians and the reptiles except crocodile. Exception हमें फिर से याद रखनी है, इनके पास कैसा होता है, थ्री चेम्बर्ड हार्ट होता है एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स। लेकिन कौन सा रेप्टाइल ऐसे है जिसके पास थ्री चेम्बर्ड हार्ट नहीं होता, उसका नाम भी आपको ध्यान रखना है, दैट इज क्रोकोडाइल। तो इनके जो थ्री चेम्बर्ड होते हैं, ये थ्री चेम्बर्स कौन कौन से होते हैं, दो वेंट्रिकल और एट, एक एट्रिया या दो एट्रिया और एक वेंट्रिकल। तो इस तरीके से आपको NCERT की लाइन पता होनी चाहिए, दो एट्रिया और एक वेंट्रिकल होता है। Next line is whereas the crocodiles, birds and mammal possess a four chambered heart with two atria and two ventricles. तो बर्ड्स और मैमल्स के पास तो चार चेम्बर्ड का हार्ट होता है और साथ में एक रेप्टाइल भी ऐसा है जिसके पास चार चेम्बर्ड वाला हार्ट है। कौन सा है वो reptile? That is the crocodile. ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। Next line is in fishes the heart pumps out deoxygenated blood which is oxygenated by the gills and supplied to the body parts from where the deoxygenated blood is returned through the heart through the single circulation. तो इसमें हमें फिशेस यानी पाइसेस के बारे में क्या बताया गया था कि ये तो हमें पता है कि इनके पास टू चेम्बर्ड का हार्ट होता है, लेकिन वो किस तरीके से ब्लड को पंप करते हैं। देखिए जो हार्ट है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ऑक्सीजनेट कैसे करते हैं, थ्रू द गिल्स। इनके पास लंग्स नहीं होते हमारी तरह, तो ये गिल्स के थ्रू पंप करते हैं और जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो एक ही सिंगल सर्कुलेशन होता है। यहाँ पर ह्यूमंस में कैसा सर्कुलेशन होता है, डबल सर्कुलेशन, लेकिन इनके पास तो दो ही चेम्बर है ना, सीधा एक ही बारे में बॉडी का जो ब्लड है वो इनका ऑक्सीजनेट हो जाता है। और इनके जो मेन ऑर्गन है जो इस चीज में इन्वॉल्व होते हैं, which are they, they are gills. Next line is in amphibians and reptiles the left atrium receives oxygenated blood from gills, lungs, skin and the right atrium gets deoxygenated blood from the other parts of body. Amphibian और रेप्टाइल्स के बारे में हमें बताया गया है कि उनके पास जो लेफ्ट एट्रियम है, हमें ये तो पता है ना कि लेफ्ट एट्रियम के पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। ह्यूमंस बीइंग में आपको पता होगा कि लेफ्ट एट्रियम में कहाँ से आता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, लंग्स से आता है। लेकिन जो एम्फीबियन और रेप्टाइल है दोनों पे ध्यान देना है, एम्फीबियन भी और रेप्टाइल भी। इनके पास तीन जगह से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ सकता है, गिल्स से भी, लंग्स से भी एंड स्किन से भी। एंड जो राइट एट्रियम है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ से रिसीव करते हैं, from the other parts of body, इन तीनों के अलावा वाले। ओके, तो ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखें। एम्फीबियन और रेप्टाइल दोनों हैं, हम सिर्फ एम्फीबियन सोचते हैं, लेकिन आपको ध्यान देना है कि NCERT में रेप्टाइल्स भी स्पेशली मेंशन है। Next line is however they get mixed up in the single ventricle which pumps out mixed blood incomplete double circulation. लेकिन यहाँ पर क्योंकि थ्री चेम्बर्ड हार्ट है, क्योंकि दो एट्रिया और एक वेंट्रिकल थे ना, तो जो सिंगल वेंट्रिकल है वहाँ पर तो ब्लड की मिक्सिंग हो जाती है ना, इस वजह से क्या होगा, इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन होगा। Next line is in birds and mammals oxygenated and deoxygenated blood received by the left and right atria respectively passes on to the ventricles of the same side. अब जो बर्ड्स और मैमल्स की बात हो रही थी, और एक कौन सा था, that is, uh, कौन से रेप्टाइल की बात थी जिसके अंदर डबल सर्कुलेशन होता है, दैट इज द क्रोकोडाइल। अब यहाँ पर जो ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड हमने पहले ही पढ़ा था कि वो लेफ्ट एट्रियम को रिसीव होगा और जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो कहाँ पर आते हैं? राइट एट्रियम में। ये तो हम ह्यूमन बींग से भी जानते हैं सिंपली। तो रिस्पेक्टिवली का मतलब क्या होता है कि जैसे ऑक्सीजनेटेड की बात हो रही है that is for the left atrium and deoxygenated की राइट एट्रियम। और जो वो कहाँ पर पास ऑन हो जाएगा? Ventricles of the same side. Likewise जैसे लेफ्ट एट्रियम से कहाँ जाएगा blood? Through the left ventricle, and right atrium से कहाँ जाएगा? राइट वेंट्रिकल की तरफ। इस तरीके से डबल सर्कुलेशन की यहाँ पर बात हो रही है। The ventricles pump it out without mixing up, that is two separate circulatory pathways are present in these organisms. क्योंकि यहाँ पर दो वेंट्रिकल्स हैं, दो एट्रियम हैं, मिक्सिंग का तो कोई चांस ही नहीं है, तो इस वजह से यहाँ पर कोई मिक्सिंग नहीं होती। एंड इस वजह से हम इन एनिमल्स के अंदर क्या बोलते हैं कि these possess the double circulation. Let us study the human circulatory system in detail. तो आज हमें यहीं तक कवर करना था। आई होप सो आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया हो। कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much.